नमस्कार, मैं रोशन हूँ और आज भी कुछ खबरों को लेकर आपके सामने उपस्थित हूँ। मित्रों, दिल्ली की जो आबकारी नीति है उसको लेकर मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया अरेस्ट हुए हैं और आज सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका को सुनने से ही इनकार कर दिया और इसके बाद सिसोदिया ने अपने पद से इस्तीफ़ा दे दिया और सत्येंद्र जैन जो करीबन छः महीने से जेल में बंद है, उन्होंने भी आज अपने पद से इस्तीफ़ा दिया। तो मुख्यमंत्री ने उनके इस्तीफ़ों को स्वीकार करके और उपराज्यपाल को भेज दिया। ये घटना बहुत तेज़ी से घटी, जैसे कि गुजरात चुनाव के समय से ही सीबीआई और ईडी छापेमारी कर रही थी और जब उन्होंने चार्जशीट सबमिट की तो उसमें कहीं भी मनीष सिसोदिया का नाम नहीं था, लेकिन कल मनीष सिसोदिया को अरेस्ट कर दिया और उसके बाद परसों अरेस्ट किया था, कल उन्हें सुप्रीम कोर्ट कोर्ट में पेश किया गया था राउज एवेन्यू में। और उसके बाद आज चूँकि उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट ने पाँच दिन की रिमांड दी थी, तो पाँच दिन के रिमांड के बाद आज मनीष सिसोदिया सुप्रीम कोर्ट पहुँचे और उन्होंने उनकी गिरफ्तारी और सीबीआई की जो रणनीति है उस पर सवाल उठाया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने उसे सुनने से ही इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि मौजूदा स्थिति में अनुच्छेद 32 के तहत याचिका पर विचार करने के इच्छुक नहीं है और सिर्फ इसलिए कि घटना दिल्ली में घटी है, मनीष सिसोदिया सीधे शीर्ष अदालत नहीं आ सकते। सिसोदिया के पास संबंधित निची अदालत के साथ साथ दिल्ली उच्च न्यायालय के पास जाने का भी उपाय है। तो इसके बाद फिर बीजेपी वालों ने आज खूब हंगामा किया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को फटकार लगाई है और जो उन्होंने सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के इस्तीफे की मांग कर रहे थे, तो अंततः मांग हो गया और बीजेपी ने इसे अपनी जीत माना है। बीजेपी का कहना है कि ये ये भाजपा की जीत है क्योंकि भाजपा लगातार इन भ्रष्ट मंत्रियों को से इस्तीफे की मांग कर रही थी। तो मनीष सिसोदिया और सत्यपाल जैन का मंत्री पद से इस्तीफा देने का मतलब ये है कि जो एक मनीष सिसोदिया की कोशिश रहती है कि चाहे अरेस्ट हो या भ्रष्टाचार हो, उनको छेड़ना नहीं है, जबकि नैतिक तौर पर तो उन मंत्रियों का इस्तीफा हो जाना चाहिए, लेकिन मनीष सिसोदिया का लेकिन इसका जो जो इनका ट्रैक पॉलिसी है, वो ट्रैक पॉलिसी ये है कि इस्तीफा स्वीकार नहीं करते हैं। शराब नीति से इस्तीफे तक का आज क्या घटना घटन घटी? 2021 में 17 नवंबर को दिल्ली सरकार ने 2021-22 आबकारी नीति को लागू किया। 2022 में 31 जुलाई को नीति जांच के दायरे में आई और दिल्ली सरकार ने इसे रद्द कर दिया। 17 अगस्त सीबीआई ने दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया समेत 15 आरोपियों के खिलाफ नीति बनाने और उसे लागू करने की कथित अनियमितताओं को लेकर मामला दर्ज किया। 19 अगस्त को सीबीआई ने शहर से सिसोदिया के परिसरों पर छापेमारी की। 22 अगस्त को ईडी की सीबीआई की प्राथमिकी से उत्पन्न एक अलग धन शोधन मामला दर्ज किया। 17 अक्टूबर को सीबीआई ने सिसोदिया से आठ घंटे पूछताछ की। 25 नवंबर को सीबीआई ने मामले में सात आरोपियों को के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया। 15 सितंबर को कोर्ट ने सीबीआई के आरोप पत्र का संज्ञान लिया। 2023 18 फरवरी को सीबीआई ने सिसोदिया को समन भेजा। 26 फरवरी को सीबीआई ने कई घंटों की पूछताछ की और उसके बाद सिसोदिया को अरेस्ट कर दिया। 27 फरवरी को सीबीआई की विशेष अदालत ने सिसोदिया को पूछताछ के लिए पाँच दिन की रिमांड भेज दिया और 28 फरवरी को सिसोदिया सीबीआई द्वारा उन्हें गिरफ्तार किए जाने के खिलाफ उच्चतम न्यायालय पहुंचे और उच्चतम न्यायालय ने सुनवाई से इनकार कर दिया। जो ये घटनाक्रम है मनीष सिसोदिया और शराब नीति को लेकर। मित्रों, आज आपको याद होगी कश्मीरी पंडित की कल हत्या हुई थी और लगातार कश्मीरी पंडितों की हत्या हो रही। जो बचे खुचे हुए तो सब वहाँ से चले गए, पर कुछ जो बचे हुए तो जब कल उसकी हत्या हुई तो, तो आज संजय शर्मा नाम के कश्मीरी पंडित की तो आज जवानों ने हमारी भारतीय सेना ने उसके हत्यारे को ढेर कर दिया, लेकिन उसमें हमारा एक जवान भी शहीद हो गया। आतंकवादियों की पहचान आकिब मुश्ताक और एजाज अहमद के तौर पर हुई, दोनों मस्जिद में छिपे हुए थे। तो ये जम्मू कश्मीर के पुलवामा ज़िले में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में दो आतंकवादी मारे गए। ऐसा माना जा रहा है कि दोनों कश्मीरी पंडित संजय शर्मा की हत्या में शामिल थे। मुठभेड़ में सेना का एक जवान भी शहीद हो गया। अधिकारियों ने बताया कि सुरक्षा बल ने हथियारों से लैस दो आतंकवादियों के मस्जिद में छिपे रहने की जानकारी मिलने के बाद पुलवामा के पद्मापुर इलाके में नाकेबंदी की और उसके बाद तलाशी शुरू कर दी थी। तो ये कश्मीरी पंडितों का का जो हौसला है वहाँ रुकने का, क्योंकि वहाँ तो रुकने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन 370 हटाए जाने के बाद से ऐसा उम्मीद थी कि वहाँ आतंकवाद ख़त्म होगा, कम होगा, लेकिन कम ज़रूर हुआ है पर ख़त्म नहीं हुआ है। योग न हो परेशान, अधिकारी ध्यान दें। योगी ने कहा है कि अधिकारी ध्यान दें और लोगों को परेशान न करें। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि वे लोगों की समस्याओं का पूरा गंभीरता और संवेदनशीलता से ध्यान देकर उनका त्वरित निर्धारण करें। आज सुप्रीम कोर्ट में एक और मामला आया। पंजाब के राज्यपाल और सरकार के बीच में जो खींचातानी चल रही है, बजट सत्र को लेकर राज्य सरकार बजट सत्र पेश करना चाहती है, लेकिन राज्यपाल ने सत्र नहीं बुलाया। तो आज पंजाब सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुँची थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने राज्यपाल बनावट ने सुप्रीम कोर्ट को सोमवार को बताया कि उन्हें तीन मार्च को विधानसभा का सत्र बुलाया है। तो देखिए, ये सुप्रीम कोर्ट गए तो राज्यपाल ने पहले ही सत्र बुला दिया। ऐसा मत करिए, ऐसा लोकतंत्र को नुकसान पहुंचाने वाला काम मत करिए। आप दूसरी पार्टी के राज्यपाल हैं तो इसका मतलब थोड़ी है कि आप सत्र ही नहीं बुलाएंगे। आज चंद्रयान तीन मिशन के लिए क्रायो क्रायोजेनिक इंजन का सफल परीक्षण हुआ है। इसरो ने कहा कि परीक्षण उपग्रह के निर्माण की दिशा में एक बड़ा मील का पत्थर है। चंद्रयान तीन के मिशन के प्रक्षेपण यान के क्रायोजेनिक ऊपरी चरण की गति प्रदान करने वाले सी ई ट्वेंटी क्रायोजेनिक इंजन का उड़ान स्वीकृत ताप परीक्षण सफल रहा। तो ये मुझे लगता है कि जो आने वाले समय में ये बड़ा एक मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि हम चंद्रयान पर पहुंचना चाहते हैं और 2025 तक का जो एक टारगेट है, तो हो सकता है कि उस टारगेट में हम सफल हों और इसरो इसरो की जो कैप है उस पर एक और फीदर लग जाए। इसके अलावा मित्रों कुछ और खबरें हैं जिसमें गर्मी से होने वाली मौतों की जानकारी पोर्टल पर डाली राज्य। ये एक जो हमारे गर्मी के मौसम में पहले कुछ स्थानों पर तापमान में असामान्य वृद्धि के बीच केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को पत्र लिखकर यह सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि सभी स्वास्थ्य इकाइयाँ गर्मी से संबंधित बीमारियों और मौतों की जानकारी निर्दिष्ट पोर्टल पर डालें, क्योंकि अभी तक पता नहीं चल पाता, ये पता नहीं चल पाता कि कौन किसकी मौत गर्मी से हुई है और किसकी सामान्य तौर पर हुई है या दूसरी बीमारी से हुई है।
अखिलेश के साथ सदाकत खान की फ़ोटो वायरल हुई है। ये जो शूट आउट हुआ था अभी प्रयागराज में, विधायक राजू पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी उमेश पाल, मुख्य गवाह उमेश पाल की हत्या के मामले में गिरफ्तार षड्यंत्रकारी सदाकत खान को लेकर अब फोटो वार शुरू हो गया है। और इसमें सोशल मीडिया पर जारी एक फ़ोटो में कहा गया है कि वो समाजवादी पार्टी का आदमी है जिसने उमेश पाल को गोली मारी मारी थी। तो अब इस पर भी एक विवाद एक खड़ा हो रहा है। ईरान में लड़कियों को स्कूल जाने से रोकने के लिए बढ़ी जहर देने की घटनाएं, कितनी दुखद घटना है कि पिछले तीन महीनों में ईरान के कई स्कूलों में सैकड़ों लड़कियां अपनी कक्षाओं में हानिकारक धुएं से प्रभावित हुई और उन उनमें से एक की हालत गंभीर हो गई, उन्हें अस्पताल जाना पड़ा। ईरान के अधिकारियों ने शुरुआत में इन घटनाओं को खारिज कर दिया, लेकिन अब उन्हें जानबूझकर अंजाम देने के लिए स्कूलों की इस हमलों के रूप में वर्णित किया जा रहा है। स्थानीय मीडिया की खबरों में कहा गया है कि तीस स्कूली बच्चों की पहचान की गई है जहां जहर देने की ऐसी घटनाएं हुई हैं, ऐसी अटकलें हैं। तो सामान्य तौर पर आठ करोड़ से अधिक आबादी वाली इस देश में लड़कियों को स्कूल जाने से रोकना है। एक तरफ हम आसमान जा रहे हैं, एक तरफ हम नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम बच्चों को नहीं पाल पा रहे, उनको पढ़ा लिखा नहीं पा रहे। ये भी इंसानियत ही है। कुछ मित्रों कॉमर्स की खबरें करते हैं। तीसरी तिमाही में वृद्धि दर फिसल कर चार दशमलव चार प्रतिशत, यानी विनिर्माण क्षेत्र में खराब प्रदर्शन से यह गिरावट आई है। जुलाई सितंबर में तिमाही के दौरान छः दशमलव तीन फीसद था और ये जीडीपी जो है घर गया, ये घट गया। ये बड़ी चिंता की बात है। शहरी सेवाओं को स्मार्ट बनाएगी फाइव जी टेक्निक, इसके स्वास्थ्य एवं शिक्षा भी हो जाएगी स्मार्ट, कृषि एवं आपदा प्रबंधन क्षेत्र का होगा कायाकल्प। थर्ड पार्टी ऑडिट कराएं अडानी समूह, प्रतिनिधि सलाहकार फर्म एसईएस ने कहा, इसमें दूर होगी निवेशकों की आशंका। अडानी समूह की अधिकांश कंपनियों के शेयर चढ़ गए हैं। लगातार गिरावट का सामना कर रहे अडानी समूह के शेयरों के लिए मंगलवार का दिन अच्छा रहा। कई दिन बाद समूह की इसमें से आठ सूचीबद्ध कंपनियों के शेयर बढ़त के साथ बंद हुए। अन्यथा लगातार ऐसी खबरें आ रही थी कि अडानी की जो कंपनियां हैं उनको लगातार नुकसान हो रहा है। तो मित्रों आज इतना ही। कोई आपके सुझाव तो ज़रूर ज़रूर दीजिए, मैं कोशिश करूँगा उन पर अमल करूँ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you, धन्यवाद।